नमस्कार दोस्तों, आपका अपना चैनल Akash ETP में हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज हमारी स्टोरी का टाइटल है क्रुकड हाउलिंग। क्रुकड यानी कुटिल, हाउलिंग यानी चिल्लाना, कुटिल चिल्लाना। चलो स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। There was a thief who was notoriously popular for this cunning tricks. Thief यानी चोर, नोटोरियसली यानी मुख्य मुख्य प्रकार से, प्रकार से, पॉपुलर यानी लोकप्रिय, कनिंग यानी चालाक, ट्रिक्स यानी चाल। एक चोर था जो अपनी चाल की चालकों से प्रसिद्ध था। He was very problematic to the entire community. Very यानी बहुत, प्रॉब्लमेटिक यानी समस्या, एंटायर यानी पूरी तरह, कम्युनिटी यानी समुदाय, और वह पूरे समुदाय के लिए समस्यात्मक था। In spite of all their efforts even to police could not catch him. Effort यानी कोशिश करना, पुलिस यानी पुलिस, कैच यानी पकड़ना, और पुलिस तमाम कोशिश करने के बावजूद भी उसे नहीं पकड़ पाई। Once the thief set this eyes on a decent traveller. Thief यानी चोर, आइज यानी आंखें, डिसेंट यानी जो पूरी तरह समृद्ध होता है, सभ्य या समझदार, उसे बोलते हैं डिसेंट। ट्रेवलर यानी यात्री। उसकी नज़र, एक बार उसकी नज़र एक यात्री पर थी। He was very much attract at the new coat of the traveller. New यानी नया, कोट यानी जैकेट, कोट होता है ये, ऐसा कोट जैकेट। अट्रैक्ट यानी आकर्षण, और उस यात्री का कोट बहुत आकर्षण था। The coat looked very costly. Costly यानी कीमत या कीमती, और वह कोट बहुत कीमती दिख रहा था। लुक्ड मीन्स दिखना। He want to steal the coat. Steal यानी चुराना, वांट यानी था, चाहता था, और वह चोर और वह कोट को चुराना चाहता था। So he cooked a plan. Cooked यानी बनाना, प्लान यानी योजना, और उसने एक योजना बनाई। The thief approach the traveller, और अप्रोच यानी पहुंचा, और वह थिफ यानी चोर, ट्रेवलर यात्री, और वह यात्री के पास पहुंचा। Introduced himself as a business person.
इंट्रोड्यूस यानी परिचय देना, हिमसेल्फ यानी खुद का, बिजनेस यानी व्यापारी, पर्सन यानी व्यक्ति, और वह अपना परिचय एक व्यापारी व्यक्ति के रूप में दिया। He started to to a conversation, conversation यानी बातचीत करना, एंड और वह अपनी बातचीत शुरू की। Soon found that the traveller too was business business person. Found यानी पाना, सून यानी जल्दी, बिजनेस यानी व्यापारी और पर्सन यानी व्यक्ति, और उसने पाया और उसने जल्दी ही पाया कि यात्री भी एक व्यापारी व्यक्ति था। Both the person fell in a smooth conversation. Smooth यानी स्लो स्लो या साफ सुथरा, फैलन गिरना, और वह उन दोनों और दोनों व्यापारी अपनी बात में मगन हो गए या गिर गए, मगन होना। सडनली यानी अचानक, the thief took off the waist coat and waist यानी कमर, और अचानक चोर ने अपनी कमर की जैकेट उतारी। सेड और कहा, it is too hot in this room. Room यानी कमरा, हॉट यानी गर्म, यह गर्म कमरा है। इसका मतलब होता है इज नॉट इट, ठीक है, यह इसका मतलब होता है इज नॉट इट, इसका मतलब होता है है ना, ऐसे बोलते हैं ना आप, है ना, यह कमरा गर्म है ना, ऐसे बोल रहा है ये, ये कमरा गर्म है ना। The traveller also agreed and took off the off his coat, और एग्रीड यानी मानना, और यात्री भी मान लिया और उसने भी अपना कोट उतार दिया। This is a nice coat, यह एक अच्छा कोट है या जैकेट है। Can can I have a feel of this, feel यानी महसूस करना, क्या मैं इसे महसूस कर सकता हूँ। द थिफ आस्क्ड, चोर ने पूछा। Go on try it, go on try it यानी आप इसे पहन सकते हो या यूज कर सकते हो। सेड द ट्रेवलर, यात्री ने कहा। अगर स्टोरी थोड़ी भी पसंद आ रही है तो लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। The thief took the coat, coat यानी जैकेट, टुक यानी लेना, और चोर ने जैकेट लिया। एंड सडनली योन्ड, योन्ड का मतलब होता है वो जमाई लेना, जमाई लेना का मतलब होता है कि उबासी लेना, और चोर ने उबासी ली, अचानक चोर ने उबासी ली। There was a howling sound then the thief yawned. Howling यानी चिल्लाना, साउंड यानी शोर, और जब चोर ने उबासी ली तो एक आवाज़ सुनाई दी। The amused traveller asked, amused का मतलब होता है खुश, और खुशी, खुश यात्री ने पूछा, why are you howling, can you yawn. Yawn यानी उबासी, हाउलिंग यानी आवाज़ या चिल्लाना। जब तुम उबासी लेते हो तो आवाज़ क्यों आती है? The thief said sorry, और चोर ने कहा माफ़ करना, I should have told you, मैं तुम्हें बताने, बताना चाहता था या बताने वाला था। But I thought you should be frightened, frightened डरना, मुझे लगा कि आप डर जाओगे। You see if you, अगर देखो, I yawn thrice at a stretch, stretch यानी छींकना, थाइस यानी तीन बार, अगर मैं तीन बार छींका, I turn into a wolf and kill anyone, anyone in front of me. Turn यानी बनना या मुड़ना, उफ यानी भेड़िया, और मैं भेड़िया बन जाऊंगा। किल यानी मारना, एनीवन यानी कोई भी, फ्रंट यानी सामने, और मैं भेड़िया बन जाऊंगा, कोई भी मेरे सामने आएगा मैं उसे मार दूंगा। The, the traveller looked bewildered, bewildered यानी घबराना, और लुक्ड मीन्स दिखना, और यात्री घबराए हुए दिख रहा था। The thief yawned again for the second time. Thief यानी चोर, यॉन मीन्स उबासी लेना, अगेन यानी दोबारा से, सेकंड यानी दो, दूसरी बार, और चोर ने दूसरी बार उबासी ली। The howling sound came again, और फिर से आवाज आई। The traveller looked still bewildered, और यात्री फिर से घबराए हुए दिख रहा था। The thief was about to yawn the third time, और चोर ने थर्ड यानी तीसरी बार, और चोर ने फिर तीसरी बार उबासी ली। He stood up and was ready to run away with a coat, the coat. Stood up यानी उठा, और वह उठा, रेडी यानी तैयार होना, रन अवे यानी भागना, विथ कोट यानी एक वो कोट यानी जैकेट के साथ, विथ the coat और कोट के साथ, और वह खड़ा हो गया और कोट के साथ भागने के लिए तैयार हुआ। He thought that the traveller should also Run away. Thought means सोचना, रन अवे यानी भागना, और चोर ने सोचा कि यह यात्री भी भाग जाएगा। Instead the traveller took a pair of hand handcuffs and locked the thief hands. Instead का मतलब होता है की बजाय, ट्रेवलर यानी यात्री, टुक ए पैर यानी पैर यानी जोड़े, दो जोड़े होते हैं उसे जोड़े बोलते हैं, पैर जोड़े को पैर बोलते हैं। हैंड कफ्स यानी हथकड़ी, जो पुलिस के पास हथकड़ी होती है ना उसे बोलते हैं हैंड कफ्स। लॉक्ड मीन्स बंद करना, हैंड्स यानी हा-, हाथ, और वह हथकड़ी निकाली और चोर के हाथ को बाँध दिया। द ट्रेवलर रिवील्ड, रिवील्ड यानी दिखाया, और उसने अपना रूप दिखाया। I am police officer in disguise, disguise यानी भेष या वेशभूषा बोलते हैं ना, डिस्गाइज वेशभूषा। मैं भेष, मैं भेष बदलकर एक ऑफिसर हूँ। भाई उसे पकड़ना आया था तो वह अपना भेष बदलकर आया था। He was deputed to arrest you red hands. Red hands यानी रंगे हाथ, डिपेट यानी नियुक्त किया, तुम्हें रंगे हाथ पकड़ने के लिए मुझे नियुक्त किया गया है। You are under arrest for you stealing for any innocent people. Innocent यानी मासूम, पीपल यानी लोग, स्टील मीन्स चुराना, और तुमने कई मासूम लोगों की चीज़ें चुराई है इस, इस जिसके तहत तुम्हें, अ, अरेस्ट किया जा रहा है, जिसके तहत तुम्हें बंदी बनाया जा रहा है। The thief was shocked, shocked यानी शोक, अ, चौंकना, और चोर चौंक गया। पुट सरेंडर्ड, और सरेंडर्ड यानी आत्मसमर्पण करना, और वह चोर अपने आत्मसमर्पण कर दिया। देखो चोर क्या क्या, चोर भी क्या क्या ट्रिक नहीं लगाता और पुलिस भी क्या क्या ट्रिक नहीं लगाती, पर पुलिस हमसे दो कदम आगे चलती है। कभी भी हमें पुलिस से पंगा नहीं लेना चाहिए और कभी भी हमें चोरी नहीं करनी चाहिए। चलो इसका मोरल देखते हैं। Cheating never wins forever. Cheating यानी धोखा देना, विंग्स यानी जीतना, कि धोखा कभी भी हमेशा के लिए नहीं जीतता। इससे हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें कभी भी वो चोरी नहीं करनी चाहिए और पुलिस हमसे दो कदम आगे चलती है, हमें ये सोचकर रहना चाहिए। तो कैसी लगी स्टोरी? अगर थोड़ी भी पसंद आई तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। आपका दिन शुभ हो। Thank you.